नमस्ते, मेरा नाम krishan kumar singh है। मुझे इस बार 24वीं रैंक CSE 2020 में हासिल हुई है। अ, इस बार मुझे इंटरव्यू में अ, 209 मार्क्स मिले। अ, चूँकि ये मेरा पांचवा अटेम्प्ट था और दूसरा इंटरव्यू था। अ, इससे पिछले इंटरव्यू में भी जब मेरा ips में चयन हुआ था, मुझे, अ, 204, अ, नंबर प्राप्त हुए थे। सो दोनों ही बार मुझे, अ, कहीं ना कहीं इंटरव्यू ने सबसे ज़्यादा मदद करी, सिलेक्शन में भी और अपनी, अ, पसंद की सर्विस, अ, इंश्योर करने में भी। तो, अ, इंटरव्यू एक ऐसा एरिया है जिसकी आमतौर पे जब आप तैयारी करना शुरू करते हैं, हम बहुत ज़्यादा सोचते नहीं हैं उसके बारे में। हम ये सोचते हैं, अ, when we'll, uh, come to the bridge we'll cross it. So जब मौका आएगा देख लिया जाएगा। और इसी वजह से कई सारी ऐसी चीज़ें हैं, अ, जो एक कई सारे मिसकंसेप्शंस बने हुए हैं यूपीएससी इंटरव्यू के बारे में। So a lot of YouTube channels would portray it as कि भाई आपने सीढ़ियाँ कितनी चढ़ी, या, आ, वो इंटरव्यू को पजल के साथ, किसी, आ, आ, ब्रेन टीजर के साथ रिलेट कर देंगे और, आ, कहीं ना कहीं एक ट्रिवियलाइज कर देंगे पूरे इंटरव्यू प्रोसेस को। Whereas I think UPSC interview is a complete personality test. वो कहीं ना कहीं ये प्रयास करता है कि उस 30-40 मिनट के, अ, अंतराल में आपकी पर्सनालिटी के अलग-अलग ट्रेट्स को असेस करने का प्रयास करे और आपसे अलग-अलग टाइप के सवाल पूछे, चाहे वो, अ, सोशल इश्यूज़ पे हो, चाहे वो आपके वर्क एक्सपीरियंस पे हो, चाहे वो आपकी हॉबीज़ पे हो, या, अ, अ, आपका विजन ऑफ, अ, अ, इंडिया हो। इन सारी, अ, इन सारे इश्यूज़ के ऊपर आपको अलग-अलग तरीक़ों से through cross questions, through normal questions, by eliciting your opinion, वो आपको कहीं ना कहीं, अ, क्वेश्चन करते हैं एंड आपके ओपिनियंस ही डिटरमिन करते हैं कि अगला क्वेश्चन क्या होगा, एंड आपके ओपिनियंस ही डिटरमिन करते हैं कि आपको किस तरीके से इवैल्यूएट किया जाएगा, क्या मार्क्स दिए जाएंगे।
ऊप्स, इस रुकावट के लिए सॉरी, पर आपकी यूपीएससी की तैयारी में कोई बाधा ना आए, चाहे वो रिसोर्सेज की हो या सही गाइडेंस की। इसके लिए पिछले 5 साल से Sleepy Classes quality content provide कर रहा है अफोर्डेबल प्राइसेस पे। यूपीएससी कोचिंग में हमने एक भ्रम को तोड़ा है कि ओल्डेस्ट इज द बेस्ट या महंगा सबसे बेहतर है, और हमारी सैकड़ों सक्सेस स्टोरीज इस बात की गवाह हैं। तो आइए अपनी यूपीएससी की जर्नी शुरू कीजिए हमारे साथ, जुड़िए हमारे यूट्यूब चैनल पे और एनरोल कीजिए यूपीएससी 2022 और 23 के कोर्सेज के लिए हमारी ऐप पर। धन्यवाद।
एक और इशू जो आमतौर पे आता है that is of language. And बहुत बार एस्पिरेंट्स ये सोचते हैं कि लैंग्वेज ऑफ इंटरव्यू हमेशा इंग्लिश होती है, ऐसा कुछ भी नहीं है। uh, uh, बहुत सारे ऐसे एस्पिरेंट्स हैं जिन्होंने मेंस के लिए इंग्लिश में अपना मेंस लिखा, परंतु इंटरव्यू के लिए क्योंकि उन्हें ऐसा लगा कि वो uh, अपनी भावनाओं को हिंदी में ज़्यादा अच्छे से एक्सप्रेस कर सकते हैं या किसी वर्नाक्युलर लैंग्वेज में ज़्यादा अच्छे से एक्सप्रेस कर सकते हैं, उन्होंने उसमें इंटरव्यू दिया एंड उसमें ज़्यादा अच्छा सिक्योर किया।
dkt UPSC CSE। अगर आप केवल सिविल सर्विस परीक्षा के प्रीलिम्स, मेंस और इंटरव्यू के वीडियो देखना चाहते हैं तो सब्सक्राइब करें dkt UPSC CSE channel. यहाँ आपको टॉपर्स के वीडियो रैंक के हिसाब से अरेंज मिलेंगे। चैनल के लिंक के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएँ।
तो इंटरव्यू में लैंग्वेज एक बैरियर नहीं है, but at the same time आपसे पूछा जाता है इंटरव्यू से पहले कि आप किस लैंग्वेज में इंटरव्यू देना चाह रहे हैं, and therefore for the convenience of board members, अगर आपने इंग्लिश लिखी है अपनी लैंग्वेज तो आप अपने आंसर्स इंग्लिश में ही लिखिए, अगर आपने हिंदी या कोई वर्नाक्युलर लैंग्वेज लिखी है तो आप उसी एक सिंगल लैंग्वेज के अंदर स्टिक करके अपने आंसर्स दीजिए, जो भी आपने लैंग्वेज उसमें दर्शाई है। अब आते हैं अगर इंटरव्यू की प्रिपरेशन के ऊपर। इंटरव्यू का सबसे इम्पॉर्टेंट कंपोनेंट है daf, डिटेल्ड एप्लीकेशन फॉर्म, जहाँ पे आपसे संबंधित ऑलमोस्ट सारी डिटेल्स दी हुई होती हैं। So right from your name to the place of education, work experience, hobbies, positions of responsibility, ये सारी चीज़ें जो भी, या इवन आपकी अचीवमेंट्स, स्कॉलास्टिक अचीवमेंट्स या वर्क रिलेटेड अचीवमेंट्स, वो सारी चीज़ों का ब्यौरा आपको साझा करना होता है। वही एक ऐसी चीज़ है जो इंटरव्यू बोर्ड के पास मौजूद होती है। तो बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप खुद अपने daf को कई बार पढ़ें। अ, मैं ये करता था, मैं अपना daf अपने अच्छे दोस्तों को भेज देता था, अ, जो ना सिर्फ अ, मेरे साथ सर्विसेज में थे या मेरे साथ पहले काम कर चुके थे या प्रिपेयर कर चुके थे, ऐसे लोग भी जिनका सिविल सर्विसेज से कोई लेना देना नहीं है। सो, uh, वो मास्टर्स कर रहे हैं यूएस में या फिर वो किसी कॉर्पोरेट फर्म में काम कर रहे हैं, uh, मैं उन्हें भी भेज देता था और मैं उन्हें कहता था आप दस क्वेश्चंस इस daf के फॉर्म को देख करके बनाइए जो भी आपको समझ में आते हैं। और कई सारे नए किस्म के क्वेश्चंस जो, क्योंकि क्या होता है ना, जब आप सीएसई के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, हम सबका सोचने का तरीका ऑलमोस्ट एक जैसा हो जाता है, पर कोई ऐसा व्यक्ति जिसका सीएसई से कोई लेना देना नहीं है, that person would have a different perspective, that person would ask you different questions. So कहीं ना कहीं this is something which help me a lot. सबसे मैंने दस दस क्वेश्चंस लिए and by the end I had collated around More than 700-800 questions. तो इतने क्वेश्चंस थे एंड सबके ऊपर मैंने कुछ ना कुछ अपना एक जवाब सोचने की कोशिश करी एंड, uh, क्या पॉसिबल क्रॉस क्वेश्चंस हो सकते हैं उस, uh, क्वेश्चन से रिलेटेड, अपने आंसर से रिलेटेड, वो मैंने सोचने की कोशिश करी। एंड I think इससे आप एक तरीके से इंटरव्यू को, अ, ज़्यादा, अ, प्रिडिक्टेबल लाइंस पे समझने का, अ, समझ सकते हैं, क्योंकि इंटरव्यू इवेंचुअली कुछ भी नहीं है। इंटरव्यू, अ, पांच बहुत सीनियर लोग जिनके पास बहुत एक्सपीरियंस है लाइफ का, अ, आप उनसे इंटरेक्ट करने जा रहे हैं एंड आप उसे एक इंटरेक्शन की तरह देखिए। अगर आप उसे देखेंगे कि एक एग्ज़ाम का प्रोसेस है या आप बहुत ज़्यादा टेंस होके जाएंगे, आप कहीं ना कहीं अपनी, अ, अ, जो आपका आर्टिकुलेशन है वो नेचुरल नहीं होगा, वो कहीं ना कहीं मैकेनिकल हो जाएगा और आप वो चीज़ें नहीं बोलेंगे जो आप बहुत अच्छे से सोचते हैं। So therefore I think it's good to prepare your daf, क्योंकि आप बहुत क्लियर हो जाते हैं कि अच्छा ठीक है, मान लीजिए, अ, इंडिया के इंटरनेशनल रिलेशंस है किसी कंट्री के साथ, मान लीजिए नेपाल के साथ, आपका आंसर वो नहीं होना चाहिए जो उस वक्त दिमाग में आया। आपको ये चीज़ पहले से सोच के रखनी चाहिए कि ठीक है, ये तमाम, अ, सिचुएशंस हैं, ये डेवलपमेंट्स हैं, इसके हिसाब से इंडिया नेपाल रिलेशंस में ये इंडिया को आइडियली करना चाहिए। ये चीज़ एक थॉट थ्रू है। तो मैं क्या करता था, मैं ऐसे क्वेश्चंस पहले से सोचता था, अच्छे से उनके ऊपर टाइम देता था, लोगों के साथ डिस्कस भी करता था और एक अच्छा सा स्टैंड हर एक जगह पे बनाता था। मैंने अपने इवन, अ, नोट्स शेयर करे हुए इंटरव्यू के, सो ऑलमोस्ट हर एक जगह पे मैंने ये कोशिश करी कि, अ, एक अपना एक क्लियर स्टैंड हो, चाहे वो इंडिया के सोशल इश्यूज हो, इवन मेरे daf के भी पॉइंटर्स। सो, अ, वर्क एक्स हुआ, अब मैं आरबीआई में था, मैं ips में आया, अ, सो पुलिस एंड बैंकिंग ये दोनों ऐसे एरियाज हैं जिनसे बहुत सारे क्वेश्चंस, अ, अ, बहुत ऑब्वियस है कि आएंगे इंटरव्यू बोर्ड के दिमाग में। सो उन सारे एरियाज में, जैसे even a vision for a progressive police force, how to make police a service rather than, uh, just being a force, ये सारे एरियाज के ऊपर मैंने अच्छे से सोचा, तमाम सीनियर्स से बात करी एंड, uh, उसके अपने एक्सपीरियंसेस जो मेरे नेशनल पुलिस अकेडमी या आरबीआई में रहे, उनसे सोचते हुए मैंने बहुत क्रिस्प आपके आंसर्स जो होने चाहिए इंटरव्यू में, क्योंकि बोर्ड को 30-40 मिनट में, अ, आपकी पर्सनालिटी डिटरमिन करनी है, उसे इवैल्यूएट करना है। सो जो आपके आंसर्स होने चाहिए बहुत क्रिस्प होने चाहिए, बहुत वर्बोस होके सेम बात को बार-बार बोल के आप कहीं ना कहीं इंटरव्यू बोर्ड का भी टाइम वेस्ट करते हैं और कहीं ना कहीं आपके आंसर्स के अंदर वो एक, अ, वो सटीक नहीं होते answers. So you are just beating around the bush. अ, एक और चीज़ जो इम्पोर्टेंट हो जाती है इंटरव्यू में वो ये है कि आप उसे अपने, अपने अनुभवों से एक यूनिकनेस, उसका एक यूएसपी क्रिएट कर सके अपने आंसर्स का। So interview is not mains, even though it requires as, as much preparation as the mains exam. So interview is not mains, and I say this because, uh, मेंस में आप चार पॉइंट्स लिख रहे हैं, आप प्रो में, प्रोज में चार पॉइंट्स लिख रहे हैं कॉन्स में, एंड आप कहीं ना कहीं उसे बैलेंस आउट कर रहे हैं। इंटरव्यू के अंदर a lot of times it's a good idea to take a stand. At the same time you should also know that there's a different perspective available. So अगर आपसे एक क्वेश्चन uh, पूछा जा रहा है, इट्स अ गुड आइडिया कि आप वहाँ पे एक स्टैंड लीजिए कि सर यहाँ पे या मैम यहाँ पे ये चीज़ करी जा सकती है, एंड uh, उसे इलेबोरेट करिए किसी एक एग्जाम्पल के साथ कि इस कंट्री ने ऐसा किया है या गवर्नमेंट ये स्कीम लाई है और इस चीज़ से बहुत फ़ायदा हो रहा है। सो, uh, मुझसे मेरे इंटरव्यू में एक क्वेश्चन पूछा गया था कि uh, किस तरीके से हम विमेन की situation backward states like UP या बिहार के अंदर इम्प्रूव कर सकते हैं। और uh, उस वक्त uh, एक तरीका है कि आप वही मेंस वाले आंसर्स लिखें, पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस वही बोल के आ जाएं। uh, मैंने अपना एक पर्सनल एक्सपीरियंस दिया, मैंने कहा कि अगर विमेन ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल पोजीशंस पे आती हैं उसका एक डेमॉन्स्ट्रेटर इफेक्ट होता है। तो जब हम नेशनल पुलिस एकेडमी में ट्रेनिंग कर रहे हैं उसी टाइम पे uh, हमारे से पिछले बैच का uh, की पासिंग आउट परेड हुई थी, which was commanded by a lady officer. So मैंने कहा बहुत सारी lady officers are winning accolades within the service, even in our training the women officers who are becoming the best IPS probationers. ऐसे लोग कहीं ना कहीं uh, जो गर्ल चाइल्ड है, इवन उनकी फैमिलीज है, उन्हें इंस्पायर कर सकते हैं that women could not just achieve as much as men but could be better. So वो मेरा एक पर्सनल एक्सपीरियंस था, एंड कहीं ना कहीं उसने मेरे एक आंसर को एक यूनिकनेस दी जो कि इंटरव्यू के अंदर बहुत इंपॉर्टेंट होता है। एक और चीज़ जो इंपॉर्टेंट होती है इंटरव्यूज़ में वो ये होता है कि मॉक्स कितने दिए जाएं। So a lot of times people think कि बहुत ज़्यादा मॉक्स देने चाहिए क्योंकि वो भी मेंस की तरह आंसर राइटिंग का तरीका है और हम ज़्यादा प्रैक्टिस कर रहे हैं, हम नए लोगों से मिल रहे हैं। I think there should be a limit to the number of mocks you give, because mocks के एंड में जो आपको सुझाव मिलेंगे, take take them with a pinch of salt, because एक जगह पे आप जाएंगे वो कहेंगे आपके आंसर्स बहुत लंबे हैं, अगली जगह पे आप जाएंगे वो कहेंगे आपके आंसर्स बहुत छोटे हैं, uh, एक जगह जाएंगे वो कहेंगे कि आप कुछ फालतू की टर्म्स यूज़ कर रहे हैं अपने उस जगह पे, या आप बहुत पॉलिटिकली आप सेंसिटिव टर्म्स यूज़ कर रहे हैं। कुछ जगह जाएंगे वो ऐसे क्वेश्चंस पूछेंगे आपसे जो बहुत ज़्यादा आपसे प्रोवोकेटिव होंगे, आपसे बहुत ही ज़्यादा कंट्रोवर्शियल एरियाज में चले जाएंगे। UPSC interview is a good interaction, उसे वैसे ही देखिए, वो टेस्ट नहीं है। एंड देयरफॉर जो आपके मॉक्स होने चाहिए वो भी ऐसे ही होने चाहिए। वो आपको हर एक मॉक से आपको ये समझना ज़रूरी है कि मैं किस तरीके से आंसर कर रहा हूँ। और चूंकि लोग डिफरेंट लोगों की लाइफ एक्सपीरियंसेस अलग होते हैं, लोगों की प्रिपरेशन जर्नी अलग होती है, उनका वे ऑफ आंसरिंग सेम नहीं हो सकता।
एंड यूपीएससी ये चीज़ बहुत अच्छे से अप्रिशिएट करता है, इसलिए इवन हमेशा इंटरव्यू के जो टॉप स्कोरर्स होते हैं वो बहुत अलग-अलग टाइप के लोग होते हैं। सो, जबकि मॉक्स जो होते हैं वो एक सेम मोल्ड में सबको कास्ट करने की कोशिश करते हैं, and therefore you should not, uh, you should not fall for it. Rather आप अपने आंसर्स पे कॉन्फिडेंट रहिए, अपना वे ऑफ आंसरिंग पे कॉन्फिडेंट रहिए। One thing which helps a lot is going through videos, uh, जो यूट्यूब पे अवेलेबल होती हैं, अलग-अलग चैनल्स पे लास्ट ईयर के टॉपर्स की इंटरव्यू, uh, मॉक इंटरव्यूज़ की वीडियोस अवेलेबल होती हैं, वो एक बार देखी जा सकती हैं, क्योंकि कुछ लोग जो अच्छा स्कोर करते हैं उनके वे ऑफ आंसरिंग के अंदर कुछ एक, अ, ट्रेट्स होते हैं, एंड जैसे थोड़ा सा पॉज लेकर के आंसर देना, या फिर, अ, बहुत ही क्रिस्प आंसर्स देना, टू द पॉइंट आंसर्स देना, एंड कभी भी किसी कंट्रोवर्शियल टेरेन में ना जाना। अ, एक और चीज़ जो मैंने अपने एक्सपीरियंस में देखी वो ये था कि hold on to your ground. So अगर आपने एक स्टैंड लिया है अपने इंटरव्यू में, इट इज़ इम्पॉर्टेंट कि आप उसे स्टिक करें। अगर आप ये, अ, क्योंकि देखिए कोई भी, अ, आप आर्ग्यूमेंट देते हैं उसका हमेशा एक काउंटर आर्ग्यूमेंट होगा। एक ब्यूरोक्रेट भी अगर कल को एक पॉलिसी एडवाइस देने जाएगा तो ऐसा नहीं है कि उस पॉलिसी के क्रिटिसिज्म नहीं होंगे। जो भी गवर्नमेंट पॉलिसी लेके आती है अगले दिन उसके क्रिटिसिज्म में एडिटोरियल्स आते हैं, but eventually what matters in the bureaucracy is decision making. हाँ, सो आपका डिसीजन ऐसा होना चाहिए जो सारी चीजों को जानते हुए आपने लिया, and at the same time it is something done for the greater good. So जो चीज़ आपको ब्यूरोक्रेसी में करनी है वही आपको इंटरव्यू पैनल के सामने भी करनी है, because they are looking for a good bureaucrat. So उसका मतलब ये हुआ कि आप जब एक आंसर दे रहे हैं, इवन दो इंटरव्यू बोर्ड आपको ये कहता है कि नहीं यहाँ पे ये भी तो किया जा सकता था, एंड आप कहते हैं हाँ बात तो सही है, and, uh, then you change your stand, that means कि आप अच्छे डिसीजन मेकर नहीं हैं। कल को जब आप ips या ias ऑफिसर हैं, एक लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन हो रही है, आपको ऑर्डर्स देने हैं किसी चीज़ के, अ, और बहुत टफ डिसीजंस लेने हैं, आप वहाँ डिली डाली करने लगेंगे, आप वहाँ कंफ्यूज हो जाएंगे अपने डिसीजंस में, which is something not reflective of a good administrator. So आपको फर्म रहना है अपने स्टैंड में, एंड लास्टली इंटरव्यूज में आपको बहुत ऑनेस्ट रहना है। अ, एक अच्छा आंसर वो है जहां आप अपनी गलती एक्सेप्ट कर लें। सो, अगर आपको नहीं आती है वो चीज़, मैंने अपने दोनों इंटरव्यूज में कई बार बोला I don't know the answer, अगर मुझे नहीं पता I should clearly से कि मुझे नहीं पता। Uh, so honesty is something which is rewarded in the UPSC interview.
ब्लफ करना uh, या अपने daf में ऐसी चीज़ें भर देना uh, जो आपने कभी की नहीं। So lot of people would say कि मेरी कोई हॉबी नहीं है। I think it's never too late to cultivate a new hobby. अगर आप इस प्रिपरेशन साइकिल में आ रहे हैं, आप जानते हैं कि अगर आपको रैंक लानी है, आपको अपनी प्रेफर्ड सर्विस में जाना है, you have to go through the personality test and therefore there is no point leaving the hobby column blank. आप uh, कुछ ना कुछ हॉबीज कल्टिवेट करिए, गार्डनिंग करिए, बच्चों को पढ़ाइए, म्यूजिक सुनिए, हो सके तो म्यूजिक कंपोज करिए। You never know what hobbies you could actually pursue, and therefore it's better to, uh, evolve your personality. And this journey should not be just about, uh, learning new things जो आपने किताबों से पढ़ी. It should also be about learning new skill sets, uh, start doing new things. So, uh, कुछ ना कुछ अपनी हॉबीज आप बनाइए स्टार्टिंग से ही प्रिपरेशन साइकिल के, एंड जब एंड में काम करने का वक्त आए सो आप उन्हें होलिस्टिकली प्रिपेयर करिए। जब आप होलिस्टिकली उन हॉबीज को, अपने daf के पॉइंटर्स को प्रिपेयर करते हैं, आपके आंसर ज़्यादा ऑनेस्ट होते हैं। सो आई, uh, मैं अपनी हॉबीज में फिलेटली एक हॉबी लिखता था, which is stamp collection. And stamp collection is something which I see as uh, a kind of a dying hobby because, uh, very few people pursue it now. अगर आप कलेक्टर्स से भी मिलने जाएंगे, मैं बहुत सारे, बहुत सारे फिलेटलिक फेयर्स में जाया करता था। Uh, जो भी मिलेंगे वो लोग वैसे होंगे जो 40 प्लस एज ग्रुप के हैं, because, uh, नए लोग जो हैं, uh, खासतौर से जो स्टूडेंट्स हैं, they are not taking up the hobby, and, uh, uh, इस वजह से कहीं ना कहीं मुझे भी नए स्टैम्प्स मिलना मुश्किल हो जाता है। सो, uh, एक रास्ता है कि मैं उस हॉबी को कंप्लीटली छोड़ दूं, सिर्फ बुकिश लैंग्वेज लेकर के जाऊं, लेकिन मैंने कहा नहीं, I should pursue my hobby, I should rather live my hobby. So मैं जब भी मुझे मौका मिलता था मैं फिलेटलिक फेयर में चला जाता था। मैंने, अ, फिलेटलिक ब्यूरो में अपना अकाउंट ओपन कराया, फिला-, फिलेटलिक डिपॉजिट अकाउंट ओपन कराया, हर महीने स्टैम्प्स आते थे वो देखे। सो, कहीं ना कहीं you should live your hobby, and जब आप ऐसा कर रहे होंगे, जो भी आपने किया है, you are confident on it, your answers would be more honest, and आप उस टाइम पे इंटरव्यू बोर्ड के सामने आंसर करते हुए डर नहीं रहे होंगे। रादर आपके आंसर्स ऐसे होंगे जिनके ऊपर आपको पता है कि yes I know this and I am answering it, and interview board could perceive it, and this is, this is something which helps one to get rewarded. Uh, lastly, uh, मेरे दो बार अच्छे मार्क्स आए, बट, uh, कहीं ना कहीं ऐसा कोई, uh, एक सिंगल फैक्टर नहीं था, uh, जिसने डिटरमिन किया हो कि मेरे दोनों बार अच्छे मार्क्स आए। Uh, What, what is something, uh, which helped me a lot was कि I remained my natural self. So interview के अंदर ना लोगों को कॉपी करने की कोशिश नहीं करनी चाहिए कि इसका वे ऑफ आंसरिंग ऐसा है या मुझे बहुत एलोक्वेंट तरीके से आंसर करना है, बहुत ही, अ, सोफिस्टिकेटेड इंग्लिश या हिंदी यूज़ करनी है और तभी मेरे मार्क्स अच्छे आएंगे, बहुत ज़्यादा कंटेंट मुझे उनके सामने शो ऑफ करना है। ऐसा कोई मोल्ड नहीं होता इंटरव्यू का। इंटरव्यू के अंदर जैसा आपका वे ऑफ आंसरिंग है, अगर आप उससे स्टिक करेंगे and you come across as someone who has a genuine personality, आपको हमेशा अच्छे मार्क्स मिलेंगे। वन लास्ट थिंग जो इंटरव्यू का पार्ट नहीं है परंतु, अ, इस एग्जाम का एक बड़ा क्रिटिकल पार्ट है, that is the medical test which happens just, uh, the day next to your interview. And, uh, क्योंकि हम प्रिपेयर कर रहे होते हैं, बहुत लंबे आवर्स हम स्लॉग करते हैं, एक चीज़ जो खो जाती है उस पूरे प्रोसेस में, विच इज़ समथिंग, uh, जो बहुत अंडररेटेड है, that is maintaining your, uh, physical fitness. So mental fitness is a thing, हाँ आपको मोटिवेटेड रखना है खुद को, but physical fitness is equally important. Uh, कुछ ना कुछ रनिंग करते रहें, कुछ ना कुछ, uh, फिजिकल एक्टिविटीज़ करते रहें, कोई गेम खेलते रहें, कोई, कोई भी स्पोर्ट, बैडमिंटन, टेनिस, जो भी आपके एरिया में आपको मौका मिलता है वो कुछ ना कुछ खेलते रहें, क्योंकि बहुत सारे, uh, कैंडिडेट्स जो इवेंचुअली एग्जाम क्लियर कर लेते हैं, uh, वो because of high B M I, because of some medical issue, uh, उन्हें सर्विस एलोकेट होने में टाइम लग जाता है। हाँ, सो उनका सर्विस एलोकेशन अटक जाता है बिकॉज वो मेडिकली फिट नहीं होते। So when the medical board declares you medically unfit, hmm, uh, reason, uh, there are multiple reasons, uh, uh, and if it is because of say high BMI, uh, आपको फिर तीन महीने अपना वो उस टाइम में इंटेंसिवली एक्सरसाइज करनी पड़ती है वेट रिड्यूस करने के लिए। It creates a lot of mental burden on you. Therefore अगर आप प्रिपरेशन साइकिल से ही, uh, मेडिकली फिट, हेल्दी रहने की कोशिश करेंगे, uh, it is something which is going to help you a lot. Even जब मुझे, uh, इंटरव्यू बोर्ड ने पूछा कि how is my IPS training going to help me in the ias, uh, एक रीज़न जो मैंने बोला कि, uh, healthy mind resides in a healthy body, and in the IPS I had the opportunity of becoming really fit. And, uh, अगर आपको डिसीजंस लेने हैं तो पहले आपकी बॉडी फिट होनी चाहिए, तभी हेल्दी माइंड का काम आएगा। सो, मेरे हिसाब से आपकी प्रिपरेशन भी ज़्यादा बेहतर होगी अगर if you, if you are physically fit. So वो एक ऐसी चीज़ है बहुत अंडररेटेड है, uh, उससे प्लीज़ इग्नोर ना करें। It's something which is, which, which helps a lot. Uh, thank you for watching. I hope it helps.